सुप्रभात बच्चों, आज की तासिका में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा सुविचार है, सच बोलने की आदत हमें किसी भी परिस्थिति का सामना करने का साहस देती है। अर्थात हमें हमेशा सच बोलना चाहिए। ये हमें हमारे गुरुजन, हमारे माता पिता हमेशा सिखाते हैं कि हमेशा सच्चाई का साथ दो और सच बोलो। और सच बोलने की आदत इसलिए अच्छी होती है बेटा कि सच जब हम बोलते हैं तो वो हमें ध्यान में नहीं रखना पड़ता है। जब हम किसी कारण की वजह झूठ देते हैं, झूठ का आधार जिस बात में होता है, वो बात हमें हमेशा याद रखनी पड़ती है कि हमने कौन सी वजह बताई थी, कौन सा कारण बताया था। पर जब हम सच बोलते हैं तो हमें याद रखने की ज़रूरत भी नहीं होती है और सच्चाई हमें किसी भी परिस्थिति का सामना करने का साहस देती है। इसीलिए हमेशा जीवन में सच्चाई का साथ दो, ना कि झूठ का। तो चलो चलते हैं हमारे, हमने पिछले तासिका में व्याकरण का अव्यय, जैसे मैंने आपको बताया था कि शब्द के दो प्रकार होते हैं, विकारी शब्द और दूसरा होता है अविकारी शब्द। विकारी शब्द में आता है संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण तथा क्रिया, और अविकारी में आता है क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक तथा विस्मयादि बोधक। हमने क्रिया विशेषण तथा संबंध बोधक का अभ्यास पिछली तासिका में किया है। आज हम समुच्चय बोधक तथा विस्मयादि बोधक का अभ्यास करने वाले हैं। तो देखते हैं समुच्चय समुच्चय बोधक अव्यय क्या है। जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों, वाक्यों या वाक्यांश को जोड़ने का कार्य करते हैं, उन्हें हम समुच्चय बोधक अव्यय कहते हैं या उन्हें समुच्चय बोधक अव्यय कहा जाता है। जैसे कि उदाहरण पे, उदाहरण के तौर पे मैंने आपको दिया है, सुमन तथा विनीता पढ़ रही है। सुमन तथा विनीता ये दो लड़कियां जो है वो पढ़ रही है। यहाँ मैंने तथा जो है वो मोटे टाइप में या फिर डार्क कलर में आपको दिया है। ये तथा शब्द क्या है? ये समुच्चय बोधक अव्यय है। तथा शब्द सुमन और विनीता दो शब्दों को जोड़ रहा है। सुमन तथा विनीता पढ़ रही है, तो तथा शब्द जो है वो सुमन और विनीता दोनों शब्दों को जोड़ रहा है। जैसा कि हमने परिभाषा में देखा है कि जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों, वाक्यों और वाक्यांशों को जोड़ने का कार्य करते हैं, उन्हें हम समुच्चय बोधक अव्यय कहते हैं या उन्हें समुच्चय बोधक कहा जाता है। हमारा दूसरा वाक्य है, राम आ गया परंतु सुरेश नहीं आया। अब ये परंतु शब्द जो है दो वाक्यों यानी राम आ गया ये एक वाक्य हो गया, तथा सुरेश नहीं आया को जोड़ रहा है। परंतु आप क्या कर रहा है कि राम आ गया तथा सुरेश नहीं आया को जोड़ रहा है। इन दोनों वाक्यों को किसने जोड़ा है? परंतु ने जोड़ा है। बाजार बंद है, इसलिए वहां जाना बेकार है। इसलिए शब्द दो वाक्यों यानी बाजार बंद है तथा वहां जाना बेकार है को जोड़ रहा है, यानी दो वाक्यों को जो जोड़ रहा है इसीलिए उसे हम समुच्चय बोधक अव्यय कहते हैं। उसी तरह सभी जानते हैं कि पृथ्वी गोल है। अब की जो है ये शब्द दो वाक्यों सब, ये जो की है ये शब्द दो वाक्यों सभी जानते हैं तथा पृथ्वी गोल है को जोड़ रहा है, दोनों को जोड़ रहा है। सभी जानते हैं तथा पृथ्वी गोल है को ये जोड़ रहा है, इसलिए ये की जो है ये समुच्चय बोधक अव्यय है। वह आज विद्यालय नहीं जाएगा क्योंकि उसे बुखार है। वह क्यों विद्यालय नहीं जाएगा? क्योंकि उसे बुखार है। क्योंकि शब्द जो है वो दो वाक्य, वह आज विद्यालय नहीं जाएगा तथा उसे क्या है? बुखार है, इन दोनों को वो जोड़ रहा है। उसी तरह राम खेलता है और शाम पड़ता है। राम खेलता है और शाम पड़ता है। इस वाक्य में भी आप समझ गए होंगे कि दो वाक्यों को कौन सा शब्द जोड़ रहा है। इन दोनों वाक्यों को जोड़ने वाला शब्द है और, और ये जो और है यही समुच्चय बोधक समुच्चय बोधक अव्यय है। उसी तरह उसने मेहनत तो की थी लेकिन पास नहीं हुआ। उसने मेहनत तो की थी लेकिन पास नहीं हुआ। यहाँ ये लेकिन जो है शब्द है वो इन दोनों वाक्यों को जोड़ रहा है, इसलिए ये समुच्चय बोधक अव्यय हुआ। तो अब हमने ये देखा कि समुच्चय बोधक अव्यय के बारे में एक बात और ध्यान ध्यान में रखिए कि समुच्चय बोधक अव्यय जो है वो दो वाक्यों को जोड़ने वाले शब्द तो होते ही है, पर इसके अलावा दो शब्दों को भी जोड़ने वाले शब्द भी समुच्चय बोधक अव्यय कहलाते हैं। जैसे हमने पहला जो वाक्य देखा कि सुमन तथा विनीता पढ़ रही है, यानी ये सिर्फ वाक्यों को नहीं बल्कि शब्दों को भी जोड़ते हैं, ये हमने परिभाषा में देखा है। अब हम देखते हैं विस्मयादिबोधक। अब आप ये बात समझ गए कि समुच्चय बोधक अव्यय में और, या, लेकिन, किंतु, परंतु, मगर, बल्कि, यानी, अर्थात आदि शब्द आते हैं। अब हमारा चौथा और अंतिम प्रकार जो है वो है विस्मयादिबोधक अव्यय।
अब इसकी परिभाषा देखते हैं कि जिन अव्यय शब्दों में विस्मय यानी आश्चर्य, शोक, हर्ष, घृणा, प्रशंसा, चेतावनी आदि मन के भाव प्रकट होते हैं। ये सारे हमारे मन के भाव हैं, है ना। कभी कोई बात सुनकर हम, हमें बहुत आश्चर्य होता है, हम आश्चर्यचकित हो जाते हैं। कोई ऐसी बात होती है जिसे सुन के हमें शोक होता है, हाय बेचारा घायल हो गया, ये क्या हुआ, ये शोक हुआ। आश्चर्य क्या हुआ, अरे आप कब आए, यानी हम एकदम आश्चर्य से ऐसे बोलते हैं। हमें हर्ष कब होता है, जब कोई जैसे कि वाह तुमने तो कमाल कर दिया, है ना। उसी तरह हर्ष, घृणा, प्रशंसा, वाह वाह तुमने खूब सुंदर चित्र बनाया है, ये हम किसी की प्रशंसा जब करते हैं तब बोलते हैं। चेतावनी, चेतावनी कब देते हैं हम, जैसे कि हम रास्ते से जा रहे हैं, सावधान देखो बेटा आगे गड्ढा है देखकर चलना, हम जब ऐसे बोलते हैं तो उसे चेतावनी कहा जाता है। आदि मन के ये जो हमारे भाव होते हैं उन्हें हम विस्मयादिबोधक कहते हैं। अब विस्मयादिबोधक अव्यय जो है इसमें आपको जैसे कि मैंने बोला कि वहाँ, अरे, जैसे शोक, हर्ष, घृणा, प्रशंसा, चेतावनी, ये उदाहरण मैंने जो आपको दिए हैं, बाप रे, वाह, हाय, ओ, छी, ये जो है ये सारे इस तरह के शब्द देखने को मिलेंगे और इन शब्दों के आगे आपको विस्मयादिबोधक चिन्ह भी देखने को मिलेगा। ऐसे शब्द यदि आपको किसी वाक्य में देखने को मिल जाए तो वो विस्मयादिबोधक अव्यय कहलाएंगे। जैसे कि अब हम देखते हैं हमारा पहला वाक्य, बाप रे इतना बड़ा सांप। अगर हमें बहुत बड़ा सांप दिखाई देता है तो हम क्या बोलते हैं, बाप रे इतना बड़ा सांप। तो बाप रे ये क्या है, ये आश्चर्य का भाव प्रकट कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, ये आश्चर्य का भाव प्रकट कर रहे हैं। वाह क्या खूब छक्का लगाया, वाह हर्ष या उल्लास का भाव प्रकट कर रहा है। वहां क्या कर रहा है, हर्ष या उल्लास का भाव, कि छक्का मारने के बाद हमें हर्ष हो गया, आनंदित हो गए हम लोग। हाय बेचारा बस से गिर पड़ा, ये दुख, हम ये सुन के हमें दुख होता है ना, हाय दुख या पीड़ा का भाव जब हम प्रकट करते हैं तब हम ऐसा ऐसा बोलते हैं कि हाय बेचारा बस से गिर पड़ा। उसके बाद है ओ यह जानकर दुख हुआ, ये दुख का भाव है। हमारे मन में जब दुख होता है, कोई दुखद घटना जब हम सुनते हैं तब हम बोलते हैं कि ओ यह जानकर हमें बड़ा दुख हुआ। ये सारे हमारे मन के भाव है। और पांचवा जो हमारा वाक्य है वो है छी यहाँ कितनी गंदगी है।
अब इससे गंदगी कितनी है ये छी करके हम उसे प्रकट कर रहे हैं। जब हम गंदगी देखते हैं तो हमें बहुत गंदा लगता है ना, और तुरंत हमारे मुंह से निकल पड़ता है कि छी। तो इस तरह ये जो शब्द है बाप रे, वाह, हाय, ओ, छी, ये जो ये जो सारे शब्द हैं ये विस्मयादिबोधक अव्यय है और इनके आगे हमें हमेशा विस्मयादिबोधक चिन्ह दिखाई देगा जब ये वाक्य में रहेंगे। और दूसरी बात ये कि विस्मयादिबोधक शब्दों का प्रयोग सदैव वाक्यों के प्रारंभ में किया जाता है। सबसे शुरुआत में ही ये शब्द रहता है, उसके बाद विस्मयादिबोधक चिन्ह रहता है। और विस्मयादिबोधक शब्दों के बाद विस्मयादिबोधक चिन्ह का भी प्रयोग किया जाता है। अब विस्मयादिबोधक शब्दों का वाक्य के अन्य शब्दों से कोई भी संबंध नहीं होता है और ये हमें ध्यान में आ ही जाता है क्योंकि विस्मयादिबोधक चिन्ह हम सभी जानते हैं। तो इस प्रकार ये था विस्मयादिबोधक अव्यय। तो हमने आज समुच्चय बोधक अव्यय तथा विस्मयादिबोधक अव्यय का अभ्यास किया है। आशा करती हूँ कि आपको ये ग्रामर का टॉपिक जो बहुत ही महत्वपूर्ण है अव्यय, ये आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा। धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली तासिका में।